तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ लॉर्ड डलहौजी का इतिहास, और इसी वीडियो में अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम पर भी मैं चर्चा करने वाला हूँ। तो जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वो लोग वहां से जाके अपने नोट्स बना सकते हैं। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं लॉर्ड डलहौजी और अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के बारे में। तो वीडियो की शुरुआत यहाँ से करेंगे, लॉर्ड डलहौजी का इतिहास। लॉर्ड डलहौजी का जन्म 22 अप्रैल 1812 को ब्रिटेन में हुआ था। लॉर्ड डलहौजी को अर्ल ऑफ डलहौजी के नाम से भी जाना जाता है। इसको आपको यहाँ पे याद रखना है, इसीलिए मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ है। लॉर्ड डलहौजी को साम्राज्यवादी नीति का समर्थक माना जाता है, क्योंकि उसने इस नीति के तहत भारत के कई राज्यों को अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बनाया था। साम्राज्यवादी नीति का समर्थक किसको माना जाता है? लॉर्ड डलहौजी को माना जाता है। भारत के जो राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन थे, उन राज्यों के राजाओं या नवाबों को कोई वास्तविक उत्तराधिकारी नहीं होता था, तो वह राज्य अंग्रेजों के पूर्ण अधिकार में आ जाता था। इतिहासकारों ने लॉर्ड डलहौजी की इसी नीति को अपहरण नीति या हड़प नीति कहा है, और इस नीति के तहत लॉर्ड डलहौजी ने भारत के कई राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन किया था। यहाँ पे क्या कहा गया है वो मैं आपको समझा देता हूँ। जो भारतीय राज्य ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन थे, तो उन राज्यों में राजा या नवाब शासन करते थे। मान लो कोई नवाब है और उसको पुत्र नहीं है, तो उसका जो राज्य है उसके मरने के बाद किसके पास चला जाएगा? ईस्ट इंडिया कंपनी के पास चला जाएगा। ठीक यही होता था, मान लो कोई राजा है, उसको कोई सगा पुत्र नहीं है, तो उसका राज्य भी ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन चला जाएगा। अगर कोई राजा या नवाब किसी पुत्र को गोद लेना चाहे तो वो गोद लिया हुआ पुत्र मान्य नहीं होता था। इसी नीति को इतिहासकारों ने क्या कहा है? हड़प नीति कहा है। ये डलहौजी की नीति थी। 1848 में लॉर्ड डलहौजी ने सबसे पहले सतारा को अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बनाया और उस समय वहां के राजा अप्पा राव साहेब थे। ये एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसको आपको याद रखना है कि लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति का सबसे पहला शिकार कौन सा राज्य हुआ था? सतारा हुआ था। सतारा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। अठारह सौ उनचास में संभलपुर, जो कि उड़ीसा में है, तो वहां के जो राजा थे नारायण सिंह, तो उनके राज्य को अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल किया गया था इसी नीति के तहत। अठारह सौ तिरपन में झांसी को लॉर्ड डलहौजी ने अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बनाया था। उस समय झांसी के राजा गंगाधर राव थे।
अठारह सौ चौवन में नागपुर को हड़प लिया गया था इसी नीति के तहत और उस समय वहां के राजा रघुजी तृतीय थे। अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था कि कुशासन का आरोप लगा के वाजिद अली शाह के राज्य अवध को हड़प नीति का शिकार बनाया था। अवध के बारे में मैं पढ़ा चुका हूं आपको, अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा, तो उसे आप जरूर देखिएगा। लॉर्ड डलहौजी ने कुछ राज्यों को युद्ध में जीतकर अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बनाया था। यहाँ पे क्या कहा गया है कि कुछ राज्यों को तो युद्ध के माध्यम से अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया था और कुछ राज्यों को हड़प नीति के माध्यम से अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल किया गया था। लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ था, जो 18 अप्रैल 1848 से मार्च अठारह सौ उनचास के मध्य में चला था और इसी समय लॉर्ड डलहौजी ने प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा महारानी विक्टोरिया को भेज दिया था तथा राजा दिलीप सिंह को पेंशन देकर पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड भेज दिया था। देखिए, इसके बारे में अपने पिछले वाले वीडियोस में आपको पढ़ा चुका हूं, जब मैंने राजा रणजीत सिंह के बारे में आपको पढ़ाया था, तो ये चर्चा मैंने वहां पे की थी। और इसके बारे में अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो राजा रणजीत सिंह वाला जो वीडियो है वो आप देख लीजिए और वो वीडियो इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा, तो उसे आप देख सकते हैं। इस युद्ध में अंग्रेजों की जीत हुई थी और सिखों की हार हुई थी। लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में ही द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ था, जो अप्रैल अठारह सौ बावन से दिसंबर अठारह सौ बावन के मध्य में चला था, जिसमें बर्मा की हार हुई थी, अंग्रेजों की जीत हुई थी। बर्मा को आधुनिक म्यांमार कहा जाता है। लॉर्ड डलहौजी ने देसी राजाओं की उपाधियों को समाप्त किया था, जिसका पहला शिकार अठारह सौ इक्यावन में नाना साहब को बनाया गया था। उनकी आठ लाख वार्षिक पेंशन को बंद कर दिया गया था। तो ये भी एक अच्छा प्रश्न है कि उपाधियों का अंत किसके कार्यकाल में हुआ था? लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में हुआ था। भूमि कर रहित जागीरों को छीनने के लिए अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना की गई थी। अब बात करते हैं लॉर्ड डलहौजी के प्रशासनिक सुधारों पर। लॉर्ड डलहौजी ने अंग्रेजी तोपखाने को मेरठ में स्थानांतरित किया था और सेना का मुख्यालय शिमला में बनाया था। अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी ने चार्ल्स वुड के डिस्पैच को लागू किया था, जिसके अनुसार प्रत्येक जिले में एंग्लो वर्नाक्यूलर स्कूल और कलकत्ता, मद्रास और बंबई में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। कलकत्ता को आधुनिक कोलकाता कहा जाता है, मद्रास को चेन्नई कहा जाता है, बंबई को मुंबई कहा जाता है। हालांकि मैंने यहाँ पे पुराने नाम लिखे हुए हैं। लॉर्ड डलहौजी ने शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था।
लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ तिरपन में अधिकारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षा की व्यवस्था की थी और इसके लिए जो उम्र सीमा थी वो 18 से 23 वर्ष के मध्य में तय की गई थी। लॉर्ड डलहौजी को भारत में रेलवे का जनक भी माना जाता है। ये भी प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, क्योंकि उसके ही कार्यकाल में अप्रैल अठारह सौ तिरपन में भारत में पहली बार बंबई से थाने के बीच में रेल चलाई गई थी। तो इसको आपको यहाँ पे ध्यान रखना है और ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अठारह सौ चौवन में दूसरी रेल कलकत्ता से रानीगंज के बीच में चलाई गई थी। पहली चलाई गई थी बंबई से थाने के बीच में और दूसरी कलकत्ता से रानीगंज के बीच में। अठारह सौ तिरपन में ही कलकत्ता से आगरा के मध्य पहली बार बिजली से चलने वाली तार सेवा की शुरुआत भी हुई थी। ये भी प्रश्न आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि अठारह सौ तिरपन में कलकत्ता और आगरा के मध्य में बिजली से चलने वाली जो तार सेवा होती थी उसकी शुरुआत की गई थी। भारत में पहली बार स्वतंत्र रूप से सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना करने का श्रेय भी लॉर्ड डलहौजी को ही दिया जाता है। इसको भी जितना मैंने ये हाईलाइट किए हुए हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इनको आपको विशेष तौर पे याद रखना है। लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल अठारह सौ चौवन में भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन प्रारंभ किया गया था। ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है और इसको कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अठारह सौ चौवन में ही स्वतंत्र रूप से लोक सेवा विभाग की स्थापना का श्रेय भी लॉर्ड डलहौजी को ही दिया जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या समझना है कि लोक सेवा विभाग की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? लॉर्ड डलहौजी को। देखिए, लोक सेवा विभाग की स्थापना तो पहले ही हो चुकी थी, लेकिन स्वतंत्र रूप से किसके कार्यकाल में हुई थी? लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में हुई थी। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। लॉर्ड डलहौजी का कार्यकाल 1848 से 1856 के मध्य में था। अब बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई के प्रमुख कारणों पर। अठारह सौ इक्यावन में लॉर्ड डलहौजी के द्वारा नाना साहब की 8 लाख वार्षिक पेंशन को बंद कर दिया गया था। लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ छप्पन में क्या किया था कि अवध राज्य पर कुशासन का आरोप लगा के अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था और उस समय जो नवाब थे वाजिद अली शाह है, उन्हें कलकत्ता में नजरबंद कर दिया गया था और इससे क्या हुआ था कि अवध राज्य में बड़ी हलचल पैदा हो गई थी। भारतीय सैनिकों को अंग्रेजी सैनिकों की अपेक्षा कम वेतन दिया जाता था और उन्हें उच्च पदों पर भी नियुक्त नहीं किया जाता था।
1856 में आए एक एक्ट के द्वारा सैनिकों को समुद्र के रास्ते विदेश जाना अनिवार्य कर दिया गया था तथा पगड़ी बांधने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया था। देखिए, पहले हिंदुओं में ये मान्यता थी कि कोई भी व्यक्ति जो हिंदू है वो अगर समुद्र के रास्ते कहीं बाहर जाएगा तो उसका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। ये पहले मान्यता प्रचलित थी, हालांकि अब तो नहीं है। तो यहाँ पे 1856 में एक एक्ट आया था और उसमें ऐसा कहा गया था कि सैनिकों को समुद्र के रास्ते विदेश जाना जरूरी है और पगड़ी नहीं बांध सकते, इस पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसी समय सैनिकों को नए प्रकार के कारतूस भी दिए गए थे जिन्हें मुंह से खोलना पड़ता था और इन्हीं कारतूसों के संबंध में एक अफवाह फैला दी गई थी कि इन कारतूसों में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया है, अगर आप इन्हें मुंह से खोलेंगे तो आपका धर्म भ्रष्ट हो जाएगा। इन सारी घटनाओं के बाद मुगल शासक बहादुर शाह, अवध के नवाब वाजिद अली शाह, तात्या टोपे और कुंवर सिंह आदि के द्वारा एक बड़ा क्रांतिकारी संगठन बनाया गया था। इस संगठन का नेता मुगल शासक बहादुर शाह को बनाया गया था और क्रांति की तारीख 31 मई अठारह सौ सत्तावन निश्चित की गई थी। लेकिन उससे पहले ही बैरकपुर छावनी के सैनिकों ने नए प्रकार के कारतूसों को मुंह से काटने से इनकार कर दिया था। इस पर अंग्रेज अधिकारियों ने उन्हें पद से हटाने की धमकी दी और उन्हें दंड देने का भी निश्चय किया था। इस घटना के बाद मंगल पांडे नामक एक सैनिक ने 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को दो अंग्रेज अधिकारियों की गोली मार के हत्या कर दी थी। इसके बाद मंगल पांडे को गिरफ्तार करके 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को फांसी पर लटका दिया गया था। मंगल पांडे की फांसी के बाद मेरठ के सैनिकों ने भी नए कारतूसों का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था। इसके बाद उन्हें भी जेल में डाल दिया गया था। 10 मई अठारह सौ सत्तावन को भारतीय सैनिकों ने अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति की घोषणा कर दी थी और दिल्ली चलो का नारा देकर दिल्ली की ओर चल पड़े थे। 11 मई अठारह सौ सत्तावन को क्रांतिकारी सैनिकों ने दिल्ली के लाल किले पर अधिकार कर बहादुर शाह जफर को अपना बादशाह घोषित कर दिया था। इसके बाद अंग्रेजों ने हेनरी बर्नार्ड और आर्कडेल विल्सन के नेतृत्व में एक अंग्रेजी सेना दिल्ली भेजी और दोनों सेनाओं के मध्य युद्ध हुआ और इस युद्ध में अंग्रेजों की जीत हुई थी। अंग्रेजों ने दिल्ली के लाल किले पर फिर से अधिकार कर लिया था। बहादुर शाह जफर को आजीवन कारावास की सजा सुनाकर रंगून भेज दिया गया था, जहां 7 नवंबर अठारह सौ बासठ को बहादुर शाह जफर की मृत्यु हो गई थी। रंगून आधुनिक म्यांमार में है। इस घटना के बाद कानपुर में नाना साहब और तात्या टोपे ने क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया तथा बिहार में जगदीशपुर के जमींदार कुंवर सिंह ने क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था।
जून अठारह सौ अट्ठावन में अंग्रेजों ने सर हुरुज के नेतृत्व में एक सेना झांसी भेजी थी। हुरुज ने झांसी के किले पर आक्रमण किया, लेकिन रानी लक्ष्मीबाई ने क्या किया कि पराजय होने से पहले ही वो झांसी से ग्वालियर चली गई थी, लेकिन हुरुज ने उनका पीछा नहीं छोड़ा था। 18 जून अठारह सौ अट्ठावन को वह वीरगति को प्राप्त हुई थी, लेकिन स्वतंत्रता की आग तब तक पूरे देश में फैल चुकी थी। हालांकि झांसी की रानी के बारे में मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा और उसी में उनके पूरे इतिहास को विस्तार से पढ़ाऊंगा। तो इस वीडियो में मैंने लॉर्ड डलहौजी और स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख कारणों की चर्चा की। तो जो लोग अपने नोट्स बनाना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट की लिंक दी गई है, तो वो लोग वहां से जाकर अपने नोट्स बना सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।